गौर्जामर विकासखंड केसली के अंतरगत आने वाली ग्राम पंचायत नारायनपूर में सर्पंच श्याम रानी साहु ने आरोप लगाते हुए कहा है कि मेरे ही गाओं का भूपेंद्र साहु द्वारा मेरा लेटर पैड बनवा कर फरजी तरीके से लोगों के काम करवा रहा है। बंसी लाल आदिवासी भूरे आदिवासी पर सोतम विश्व कर्मा द्वारा हमें इसकी जानकारी दी गई थी। गूपेंद्र साहु द्वारा इन गरीब आदिवासियों को गुमराह कर फरजी तरीके से सिचाय के लिए स्प्रिंकलर सरकारी योजना विशेश अनुदान द दिया जा रहा था जो घूपेंद्र साहु द्वारा इन गरीब आदिवासियों को गुमराह कर अपने कबजे में कर लिए इन गरीब आदिवासियों ने कई बार मंगाने पर नहीं दिये जा रहे इसकी शिकायत गरीब आदिवासियों ने गाओं के सरपंच श्याम रानी साह उसे की तो इसका खुलासा करते हुए आदिवासियों ने बताया कि फरजी, सील लेटर पैट बनवा कर गाओं में ऐसा काम कर रहा था. मांगिलाल आदिवासी का कहना है कि सरकारी योजना विशेश विमान, द्वारा सिचाय के लिए पाइप और मोटर दिये गए हैं मगर गाओं के भूपेंद्र साहु, द्वारा हम लोगों को नहीं दिये जा रहे, ग्राम पंचायत नारायन पूर सरपंच श्याम रानी साहु का कहना है, कि हमें गाओं के लोगों द्वारा जानकारी मिली थी की फरजी लेटर पैट सील बनाकर काम कर रहा था मैंने इसकी शिकायत चौकी प्रभारी अनुविभागी अधिकारी को की अगर इस पर कोई कारवाई नहीं की है समवाद दाता देवरी अमित राजपूत आप यहां पर कौन से पत्पा हो क्या है अंसर पंच है अच्छा को जिपन क्या था नारांत कर रहा है फर्जी तो कर रहा हैं पूरी पास साल भजार एं कुछ गहाँ के लोगों ने शकायत किए कि फार्दी तरीके से सासान से इन आदिवासियों के नाम पर पाइप और स्प्रेंगलर निकाल दीगे जी तरी है बंचिलाल आदिवासी और भूरे आदिवासी और भागीराथ विसकरम इनके नाम से पाइप नकाले भागीराथ के ना हिं लोगों ने you the dean हाट कि कि म्माइक पासाइ में कई साल पंचा मादेलबाद और हम इसे बुराई है ठीज लयने इन्ने मना कर दीए सामान सभा अपने घर पर रखें कही कही कर Ini कले Apple उर उर मौटर जह मैं हिट है झाल झाल